हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी प्यारे दोस्तों का LAST EXAM के youtube channel पर। आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। एक बार सभी दोस्त जल्दी से जल्दी लाइव जुड़ जाइएगा, उसके बाद जो अपना ये सेशन है इसकी हम शुरुआत कर देते हैं। बिल्कुल, और रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास मुड़कर समुंदर भी आएगा, और थककर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। तो चलिए दोस्तों क्लास की शुरुआत कर देते हैं। चलिएगा एक बार सभी लोग जल्दी से जल्दी यहाँ पर लाइव जुड़ जाइएगा, और जो लोग जुड़ चुके हैं एक बार मुझे अपना नाम आप लोग कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि कौन-कौन साथी मेरे साथ जुड़ चुका है यहाँ पर। जी कौन-कौन यहाँ पर जुड़ चुका है एक बार सभी दोस्त ज़रूर से बताएंगे। चलिएगा, कौन-कौन जुड़ चुके हैं यहाँ पर ज़रूर से बताइएगा भैया एक बार। बिल्कुल यहाँ पर जुड़ चुके हैं साथी जतिन, योगेश, मीनू शंकर, अंशिका पटेल। चलिएगा क्लास की शुरुआत कर देते हैं। और आज का जो पहला प्रश्न है आप सभी लोगों की मोबाइल स्क्रीन के ऊपर ये रहा कि निम्नलिखित में से कौन सा उच्च गुणवत्ता वाला कोयला है। तो भैया कोयले की बात कही गई है और कोयले की जब जब भी बात आती है तो किस कोयले का नाम आता है साथी, तो याद रखेंगे एंथ्रेसाइट। कौन सा कोयला होगा भैया? एंथ्रेसाइट जो कोयला है एक सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला कोयला माना जाता है एंथ्रेसाइट वाला। ठीक है, इसकी गुणवत्ता कैसी होती है? सर्वोच्च गुणवत्ता होती है। इसकी गुणवत्ता सर्वोच्च गुणवत्ता होती है। इसमें कार्बन, कार्बन की मात्रा लगभग छियासी परसेंट होती है और ये वाष्पशील पदार्थ, वाष्पशील पदार्थ की जो मात्रा है साथी ये होती है लगभग चौदह परसेंट। ठीक है, तो ये जो दोनों चीजें हैं आप लोग जरूर से याद रखेंगे। बिल्कुल यहां पर सही आंसर दे रहे हैं सभी दोस्त। अंशिका पटेल डी, योगेश भाई दे रहे हैं बी। चले साथी आगे चलिएगा और आप लोगों के लिए चलिएगा नेक्स्ट प्रश्न संख्या कि जो लिग्नाइट की मैं बात करूं तो भैया लिग्नाइट जो कोयला है यह है भूरा कोयला है। लिग्नाइट जो कोयला है साथी यहां पर भूरा कोयला होगा। लिग्नाइट उच्च नमी सामग्री के साथ नरम होता है, जबकि प्रमुख लिग्नाइट के भंडार कहां पर हैं तो सभी साथी याद रखेंगे तमिलनाडु के अंदर। और तमिलनाडु में भी कहां पर? नवेली में, नई नवेली दुल्हन कहां पर है? तमिलनाडु में। आगे बात करूंगा मैं बिटुमिनस की, तो बिटुमिनस कोयला जिसे काला कोयला भी कहा जाता है, जिसे गहराई में दबा दिया गया है और तापमान में वृद्धि के ये अधीन होता है। बिटुमिनस कोयला वाणिज्यिक उपयोग में सबसे लोकप्रिय माना जाता है, यानी कि जो व्यापार है, व्यापार के क्षेत्र में काफी ज्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है किसे? बिटुमिनस कोयला को। इसे दलदल में सड़ने वाले पौधे पीट कोयले का उत्पादन करते हैं। पीट में कम कार्बन और उच्च नमी की मात्रा और कम ताप क्षमता होती है। तो सभी प्यारे दोस्त ये जो कोयले की जो बातें हैं आप लोग जरूर से याद रखेंगे। सबसे अच्छा कौन सा हुआ? सबसे अच्छा हुआ एंथ्रेसाइट कोयला। पूछे आपसे सबसे अच्छा कौन सा होता है साथी, तो याद रखिएगा एंथ्रेसाइट कोयला होता है सबसे अच्छा। आगे बात करूं मैं भैया प्रश्न संख्या दो कि भैया गदर पार्टी का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो भैया गदर पार्टी, गदर मूवी देखी होगी सन्नी देओल की, तो भैया गदर पार्टी बनाई है, इसका मुख्यालय कहां पर मौजूद है? तो बताइएगा सभी साथी, सैन फ्रांसिस्को, न्यूयॉर्क, शिकागो या फिर वॉशिंगटन डीसी। आने दीजिए कमेंट बॉक्स में आंसर, जबरदस्त तरीके से, जबरदस्त तरीके से आंसर आने दीजिए। और जमाने भर में मिलते हैं आशिक कई, अरे जमाने भर में मिलते हैं आशिक कई, मगर वतन से खूबसूरत कोई सनम नहीं होता। नोटों में भी लिपट कर और सोने में भी सिमट कर मरे हैं कई, मगर तिरंगे से खूबसूरत कोई कफन नहीं होता, तिरंगे से खूबसूरत कोई कफन नहीं होता। तो चलिए सभी दोस्त बताइएगा कि गदर पार्टी का मुख्यालय कहां पर है? तो साथ ही याद रखिएगा गदर पार्टी का जो मुख्यालय है कहां पर होगा? सैन फ्रांसिस्को के अंदर। कहां पर होगा? सैन फ्रांसिस्को में होगा गदर पार्टी का मुख्यालय। इसकी स्थापना कब होती है? तो साथ ही याद रखेंगे 15 जुलाई 1913 को। 15 जुलाई 1913 को होती है क्या इसकी स्थापना। आगे मैं बात करूं साथ ही यहां पर गदर पार्टी, गदर पार्टी के बारे में बात करें जिसे मूल रूप से पैसिफिक कोस्ट हिंदुस्तान एसोसिएशन के नाम से भी जाना जाता है। किसके नाम से? पैसिफिक कोस्ट हिंदुस्तान एसोसिएशन के नाम से भी इसे जाना जाता है। इसकी स्थापना बताई मैंने आप लोगों को 15 जुलाई 1913 को इसकी स्थापना होती है गदर पार्टी की। और संयुक्त राज्य अमेरिका में लाला हरदयाल, नाम याद रखना, लाला हरदयाल, संत बाबा वसाका सिंह ददेहर, इसके अलावा बाबा जवाला सिंह, इसके अलावा संतोष सिंह और सोहन सिंह भाकना, ये जो चारों पांचों लोग हैं इनके द्वारा होती है क्या?
गदर पार्टी की स्थापना। आगे बात करूं, गदर पार्टी भारत में ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए प्रवासी भारतीयों का एक अंतरराष्ट्रीय जो राजनीतिक आंदोलन था। कौन सी? गदर पार्टी। इसके अलावा गदर पार्टी को संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, पूर्वी अफ्रीका और एशिया में रहने वाले भारतीय प्रवासियों के बीच एक बड़ा समर्थन और आधार भी मिलता है। तो सभी साथी जरूर से बताएगा गदर पार्टी के बारे में आपको याद हुआ या नहीं हुआ, एक बार सभी दोस्त जरूर से बता दीजिएगा भाई। सभी का तहे दिल से स्वागत है। वीरेंद्र, अजय, सभी, पूजा, अंशिका। आगे चलिएगा नेक्स्ट प्रश्न संख्या तीन कि विद्युत परिपथ को तोड़ने या उसे पूरा करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? स्विच का, कुचालक का, बल्ब का या फिर तार का? आने दीजिए कमेंट बॉक्स में आंसर भैया कि विद्युत परिपथ को तोड़ने या उसे पूरा करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? स्विच का करते हैं क्या, कुचालक का करते हैं क्या, बल्ब का करते हैं क्या, या फिर तार का करते हैं क्या, बताइए। तो सभी साथी याद रखेंगे आज के बाद किसका प्रयोग किया जाता है, यहां पर स्विच का प्रयोग किया जाता है। किसका? स्विच का प्रयोग किया जाता है। आगे चलूं क्या? चलिए भैया, निम्नलिखित में से कौन सा शहर मुगलों का पहला नियोजित शहर था? एक बहुत ही प्यारा प्रश्न और लगाना इस पर इंपॉर्टेंट, लगाना इस पर इंपॉर्टेंट कि भैया कौन सा शहर मुगलों का पहला नियोजित शहर था? तो साथ ही याद रखेंगे फतेहपुर सीकरी, लखनऊ, लाहौर या फिर मिर्जापुर। आने दीजिए कमेंट बॉक्स में आंसर जबरदस्त तरीके से। बिल्कुल सोनम चौहान, अजय ललित, वीरेंद्र, सभी दोस्त आने दीजिए कि कौन सा शहर मुगलों का प्रसिद्ध पहला नियोजित शहर था? तो साथ ही याद रखेंगे फतेहपुर सीकरी। कौन सा था? फतेहपुर सीकरी था, जिसकी इस ये क्या था, एक शहर था। और इस शहर की स्थापना कब होती है? सन पंद्रह सौ उनहत्तर के अंदर। कब होती है? सन पंद्रह सौ उनहत्तर में होती है इस शहर की स्थापना। आगे चलिएगा, मुगल राजवंश। मुगल राजवंश के संस्थापक कौन माने जाते हैं? बाबर। कौन है भाई? बाबर है। स्थापना कब करते हैं? 1526 में। और बाबर का पहला युद्ध, बाबर का पहला युद्ध पानीपत का। देखो बाबर ने भारत में टोटल चार युद्ध करे, चार युद्ध करे, कैसे याद रखना भैया? 26 में पानी पिया, 26 में पानी पिया, 27 में खाना खाया, 26 में पानी पिया, 27 में खाना खाया, 28 में, 28 में चाय पी और 29 में घर चला गया। 28 में चाय पी और, और 29 में घर चला गया। 26 में 1526 में पानीपत का युद्ध, सत्ता 1527 में खानवा का युद्ध, 1528 में चाय से चंदेरी का युद्ध और 29 में घर यानी कि घाघरा का युद्ध। यहां पर देख सकते हो जो पहला युद्ध होता है पानीपत का 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ा जाता है। 1527 में बाबर और राणा सांगा के बीच में खानवा का युद्ध होता है। 28 में बाबर और मेदिनी राय के बीच चंदेनी जो चंदेरी का युद्ध होता है। उनतीस में बाबर और महमूद लोदी के बीच कौन सा घग्गर या फिर घाघरा का युद्ध भी इसे कहा जाता है। तो बताइएगा साथी, याद हुआ या नहीं हुआ? 26 में पानी पिया, 27 में खाना खाया, 28 में चाय पी और चाय पीकर उनतीस में घर चला गया। ठीक है, आगे चलिएगा। विटामिन कमी से होने वाले रोग का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? तो आप लोगों से सही पूछ रहा है यहां पर विटामिन सी, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी, बिल्कुल सही बात है। विटामिन डी की कमी से बेरी बेरी रोग नहीं होता, तो क्या होगा? केवल एक, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यहां पर बिल्कुल सही आंसर। ठीक है, चलिए आगे चलिएगा। म्यांमार निम्नलिखित में से किस राज्य के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता? क्या पूछा है भैया? सीमा साझा नहीं करता है किस युद्ध के साथ, किस राज्य के साथ नहीं करता है? तो लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों को बताया था, नागालैंड से भी करता है, मणिपुर से भी करता है, मिजोरम से भी करता है, लेकिन सिक्किम से नहीं करता। किससे नहीं करता? सिक्किम से नहीं करता। ठीक है, ये तो अच्छा तरीका है याद करने का। हाँ बिल्कुल, चार ही युद्ध लड़ता है बाबर। ठीक है, आगे चलिएगा। अब यहां पर बात करें कि सिक्किम जो है भूटान, चीन, नेपाल के साथ अंतरराष्ट्रीय सीमाओं का साझा करता है। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम म्यांमार के साथ एक अंतरराष्ट्रीय सीमा का साझा करते हैं। म्यांमार चार पूर्वोत्तर भारतीय राज्यों, जिसमें कौन कौन से होंगे? अरुणाचल प्रदेश होगा, नागालैंड होगा, मिजोरम होगा और मणिपुर के साथ में सीमा साझा करता है। इसके अलावा साथ ही मैं बात करूं यहां पर सेवन सिस्टर स्टेट्स काफी महत्वपूर्ण है, स्टार लगा के याद रखना कि सात बहनों, सात बहनें, सात बहनों के जो स्टेट है, राज्य है, कौन कौन सा? पूर्वोत्तर भारत का एक क्षेत्र जिसमें अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा के निकटवर्ती राज्य यहां पर शामिल है। कौन कौन से होंगे? सेवन सिस्टर्स में ये शामिल है। आगे बात करूं, भारत की सीमाएं दस से दस देशों के साथ लगती है। कौन कौन से देशों के साथ? उत्तर या फिर उत्तर पश्चिम में तो लगती है चीन, भूटान, नेपाल, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ। पूर्व में लगती है बांग्लादेश और म्यांमार के साथ। इसी के अलावा जल सीमाएं, यानी कि जो भारत की जो जलीय सीमा है वो किन किन देशों के साथ लगती है साथी? तो याद रखिएगा श्रीलंका के साथ लगती है, मालदीव के साथ लगती है, इंडोनेशिया के साथ भी लगती है। आगे चलूंगा मैं नेक्स्ट यहां पर। अब ये देखो जैसे कि देश हैं और देशों की जो सीमा लंबाई है, यानी कि किन किन देशों की जो जो सीमा लंबाई है वो भारत के साथ कितनी कितनी लगती है। जैसे कि पाकिस्तान की जो सीमा लंबाई है पाकिस्तान की जो सीमा लंबाई है वो भारत के साथ कितनी लगती है? 3323 किलोमीटर हमारी जो है सीमा लगती है, बाउंड्री लगती है पाकिस्तान के साथ भारत की। इसी के अलावा चीन की लगती है 3488 किलोमीटर। ऐसे ही नेपाल के साथ लगती है 1690 किलोमीटर अंतरराष्ट्रीय सीमा, भूटान के साथ लगती है 699 किलोमीटर अंतरराष्ट्रीय सीमा। इसके अलावा बांग्लादेश के साथ लगती है चार हजार छियानवे किलोमीटर, म्यांमार के साथ लगती है 1643 किलोमीटर अंतरराष्ट्रीय सीमा और अफगानिस्तान के साथ लगती है केवल और केवल 106 किलोमीटर अंतरराष्ट्रीय सीमा। आगे चलूंगा मैं नेक्स्ट प्रश्न संख्या सात कि निम्नलिखित में से कौन सा कालिदास द्वारा लिखित, जो कालिदास द्वारा नहीं लिखा गया था? तो भैया नहीं लिखा जाता है कौन सा? कुमार संभव, लघु जातमक, मेघदूत या फिर रघुवंशम। तो बताइएगा साथी कौन सा नहीं लिखा जाता है? तो कुमार संभव तो लिखा गया था, मेघदूतम भी लिखा जाता है, रघुवंशम भी लिखा जाता है, लेकिन लघु जातमक जो है ये नहीं लिखता है कालिदास। ये कौन लिखता है? ये लिखता है वराहमिहिर। ये कौन लिखता है? तो साथी याद रखेंगे ये लिखता है वराह मिहिर। ठीक है, वराह मिहिर जो वराह मिहिर है इसके लेखक है। कालिदास की एक काफी फेमस और भी रचना है जिसका नाम है यहां पर अभिज्ञान शाकुंतलम। अभिज्ञान शाकुंतलम के बारे में भी मैंने आपको बताया था, एक लव स्टोरी है काफी पॉपुलर, ठीक है, जिसमें राजा दुष्यंत होता है और वो वहां पर जो जंगल में शकुंतला से प्रेम करता है और शादी करके शादी करके चला जाता है, लेकिन फिर वो बाद में उसकी याद आती है और फिर वो वापस से आता है। तो मैं जो है आप लोगों को एक बुक्स की एक बुक्स की एक जो क्लास है आप लोगों के लिए कल या परसों में जरूर से आएगी, जिसमें जो इंपॉर्टेंट जो किताबें हैं, जो प्राचीन जो किताबें हैं, जैसे कि आपकी अभिज्ञान शाकुंतलम हो गई, इसी प्रकार से मेघदूत हो गई, लघु जातकम हो गई, इनकी जो कहानियां हैं, कहानियां बता के मैं आप लोगों को याद करवाऊंगा। एक या दो दिन में जो क्लास है आप लोगों के लिए जरूर से आने वाली है। ठीक है भैया, चलिएगा नेक्स्ट बात करें कि निम्नलिखित में से किसके पास खुला परिसंचरण तंत्र होता है? तो भैया चूहा, मनुष्य, पक्षी या फिर तिलचट्टा, बताइए किसके पास होता है खुला परिसंचरण तंत्र? तो यहां पर होता है तिलचट्टा के पास। तिलचट्टा के पास क्या होता है? एक खुला परिसंचरण तंत्र होता है। निम्नलिखित में से कौन सा एस आकार का महासागर है? लगाना इस पर स्टार, कौन सा होगा भैया? यहां पर एस आकार का, एस आकार का जो यहां पर महासागर है उसका नाम क्या होगा? तो साथ ही याद रखेंगे अटलांटिक महासागर। कौन सा? अटलांटिक महासागर यहां पर हो जाएगा। बोलिएगा।
चले आगे, चलिए सर नेक्स्ट बात करें हिंद महासागर की, तो यह पृथ्वी की सतह पर विश्व के महासागरों में तीसरा सबसे बड़ा है। कौन सा? तीसरे नंबर का सबसे बड़ा है। यह क्रमशः उत्तर, पश्चिम और पूर्व में एशिया, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया से घिरा हुआ है। दक्षिण महासागर या फिर अंटार्कटिका इसे दक्षिण से बांधता है। इसके अलावा हिंद महासागर में कुछ क्षेत्रीय समुद्र हैं। कौन कौन से समुद्र हैं? जैसे कि अरब सागर है, बंगाल की खाड़ी है, लक्षद्वीप सागर है, सोमाली सागर है और अंडमान सागर है। इसके अलावा आर्कटिक सागर की मैं बात करूं, आर्कटिक सागर की बात करूं साथी यहां पर, तो विश्व के पांच महासागरों में से यह सबसे छोटा महासागर है। ठीक है, आगे चलिएगा। नेक्स्ट बात करें यहां पर आर्कटिक महासागर की सीमा से लगे हुए छह देश कौन कौन से हैं साथी? कनाडा है, डेनमार्क है, आइसलैंड है, नॉर्वे हो गया, रूस हो गया और अमेरिका हो जाएगा। प्रशांत महासागर की मैं बात करूं साथी यहां पर, तो यह पृथ्वी पर सबसे बड़ा और गहरा महासागर है। कौन सा? प्रशांत महासागर। अंशिका जी पूछ रही हैं सर क्या डीएसएसबी एनटीएस में पेपर बहुत हार्ड होता है? नहीं, पेपर ज्यादा हार्ड नहीं होता, प्रश्न यही उठ के आने हैं बार बार। ठीक है, हार्ड और इजी कुछ भी नहीं होता, जो आपको आता है वो तो इजी हो गया और जो नहीं आता है वो आपके लिए हार्ड हो गया। ठीक है, तो पढ़ो तो ऐसा पढ़ो कि जो तुम्हें आता है वो सबको आता है और जो तुम्हें नहीं आता वो किसी माई के लाल को नहीं आता। ठीक है, जब पढ़ाई करनी है तो केवल ये सोच के पढ़ा करो हमेशा कि भैया अगर पेपर में मेरा सवाल सही है तो सबका सही है, अगर मेरा गलत है तो सबका गलत है। ठीक है, तब तो होगा तुम्हारा सिलेक्शन। आगे चलिएगा, प्रश्न संख्या दस कि भारत में निम्नलिखित में से कौन मुद्रा आपूर्ति को विनियमित करने का करने का प्रभारी है? तो भैया प्रभारी कौन है यहाँ पर? भारतीय रिजर्व बैंक। कौन हो जाएगा विनियमित करने का प्रभारी? कौन होगा? भारतीय रिजर्व बैंक होगा। अब यहां पर भारतीय रिजर्व बैंक के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था, काफी बार बता चुका हूं, फिर से एक बार नोट डाउन कर लीजिएगा। आरबीआई, आरबीआई की फुल फॉर्म क्या होती है? तो साथ ही याद रखिएगा reserve, reserve bank of India. RBI की फुल फॉर्म क्या होती है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, यह होती है आरबीआई की फुल फॉर्म। इसकी स्थापना कब होती है? तो याद रखेंगे एक अप्रैल सन 1935 में होती है इसकी स्थापना। किसकी सिफारिश पर? तो साथ ही याद रखेंगे यंग हिल्टन समिति की सिफारिश पर। जब स्थापना हुई तब मुख्यालय कहां? तब मुख्यालय था कलकत्ता के अंदर, लेकिन वर्तमान मुख्यालय कहां? वर्तमान मुख्यालय मुंबई में। ठीक है, अगली बात करें, इसका आरबीआई का जो प्रथम अंग्रेज गवर्नर, तो साथ ही याद रखेंगे जिसका नाम क्या था, नाम याद रखेंगे सर ओसबोर्न स्मिथ। नाम क्या याद रखेंगे? सर ओसबोर्न स्मिथ थे इसके प्रथम अंग्रेज गवर्नर। प्रथम भारतीय गवर्नर के बारे में पूछे तो साथी क्या याद रखोगे? प्रथम भारतीय गवर्नर कौन हो जाएगा? तो भैया नाम याद नाम याद रखना सी डी देशमुख। प्रथम भारतीय गवर्नर सी डी देशमुख। वर्तमान गवर्नर कौन है? तो वर्तमान गवर्नर थे हैं कौन? शक्तिकांत दास। हमारे पूर्व गवर्नर, अरे लॉकडाउन किनके, नोटबंदी किनके किनके कारण बंद हुई, मतलब किनके टाइम पर लोक बंद, लोग जो नोटबंदी है वो बंद हुई? उर्जित पटेल। पूर्व गवर्नर कौन थे? उर्जित पटेल थे। और क्या रह गया? बिल्कुल, इसका राष्ट्रीयकरण कब होता है? सन उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रीयकरण होता है। और इसका लोगो, आरबीआई का लोगो क्या है भैया? आरबीआई का लोगो है ताड़ के वृक्ष के सामने बैठा हुआ एक बाघ। ठीक है, अच्छा ये वाला तो मरते दम तक ना भूलेंगे। ठीक है, आगे चलिएगा साथी। नेक्स्ट, भारत में वायुदूत एयरलाइन की स्थापना कब होती है? तो भैया वायुदूत एयरलाइन की स्थापना होती है उन्नीस सौ इक्यासी के अंदर। कब होती है? उन्नीस सौ इक्यासी में होती है वायुदूत एयरलाइन की स्थापना। आगे चलूंगा, रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार सबसे पहले लगभग कितने वर्ष पूर्व चीन में होता है? यानी कि रेशम से रेशम बनाने की जो टेक्निक है कहाँ की है? चीनियों की है, छोटी छोटी आंखों वालों की है। और लगभग कब बनती है? सात हजार ईसा पूर्व में। ठीक है, सात हजार वर्ष पूर्व, सॉरी सात हजार वर्ष पूर्व ये बनती है। आगे चलूंगा, अब्दुल करीम खान हिंदुस्तानी संगीत के किस घराने के प्रतिपादक थे? अब बताओ, अब बताओ तुम्हारी नॉलेज कितनी है और तुमने कितना क्या पढ़ा है, बताइए। अब्दुल करीम खान हिंदुस्तानी संगीत के किस घराने से संबंधित थे? भैया जयपुर घराना, ग्वालियर घराना, दिल्ली घराना या फिर किराना घराना। तो भैया सामान लेने के लिए कहाँ जाओगे? सामान लेने के लिए किराने की दुकान पर जाएंगे। किराने की दुकान पर जाएंगे तो अब्दुल करीम खान, ठीक है, करीम कैसे याद रखोगे? यहां पर क्या नाम है? करीम। तो क्रीम लेने के लिए कहाँ जाएंगे? क्रीम लेने के लिए किराने की दुकान पर जाएंगे। क्रीम लेने के लिए किराने की दुकान पर जाएंगे तो अब्दुल करीम, करीम खान का संबंध हो गया किराना घराना से। ठीक है भैया, आगे चलें। चलिए साथी, ग्वालियर घराना की बात करूं तो भैया ग्वालियर घराना में हो जाएंगे उस्ताद हस्सू खा, उस्ताद हद्दू खा और उस्ताद नाथू खा। हस्सू, हद्दू, नाथू, कौन कौन? हस्सू, हद्दू, नाथू, ये कौन हो गए? ग्वालियर घराना के अंदर। आगे चलूंगा बनारस घराने में। अरे बनारस में कौन फेमस है भैया? बनारस में तो भगवान कृष्ण फेमस है, और भगवान कृष्ण का क्या नाम है? गोपाल। ठीक है, तो कौन हो गए बनारस में? पंडित गोपाल मिश्रा जी हो गए। आगे चलिएगा आगरा। आगरा में क्या है? हाजी मोहम्मद। आगरा में मतलब कि मुसलमान ज्यादा है, तो सीधी सी बात है हाजी सुजान खान, उस्ताद गागे खुदा बख्श, ये दो ही आदमी फेमस हैं। किराना घराना में बताया मैंने आपको, क्रीम लानी है तो कहां जाओगे? किराना की दुकान पर जाएंगे। अब्दुल अब्दुल वाहिद खान, वाहिद का अब्दुल वाहिद खान, ये भी आपके किराना घराना से ही संबंधित है। ठीक है, चलिए आगे चलिएगा पटियाला घराना। भाई साहब पटियाला घराना उस्ताद फतेह अली खान, उस्ताद फतेह अली खान और उस्ताद अली बख्श, उस्ताद फतेह अली, नुसरत फतेह अली खान, ठीक है, राहत फतेह अली खान, नाम सुना होगा आप लोगों ने, राहत फतेह अली खान, तो वैसे ही याद रखना उस्ताद फतेह अली खान किससे हो गई? पटियाला पैक से, सॉरी पटियाला घराना से संबंधित हो गए, और उस्ताद अली बख्श भी पटियाला घराना से ही संबंधित है। आगे चलूंगा साथ ही मैं यहाँ पर दिल्ली घराना। दिल्ली घराना हो गया सिद्दार खान डाडी। ठीक है, दिल्ली वाले लोग क्या रखते हैं? अरे दिल्ली वाले लोग तो भैया डाडी रखते हैं, तो क्या हो जाएगा? मियां सिद्दार खान डाडी। ठीक है, दिल्ली वाले डाडी रखते हैं तो सिद्दार खान डाडी हो जाएगा। आगे चलिएगा मेवाती घराना, तो भैया गग्गे नजीर खान, मेवाती घराना गग्गे नजीर खान से हो जाएगा मेवाती घराना। नेक्स्ट प्रश्न कि भारत को, खालिस्तान को भारत में गुजराती नववर्ष के रूप में मनाया जाता है। किसे मनाया जाता है भैया? गुजराती नववर्ष के रूप में बेस्टू वर्ष को मनाया जाता है। भारत में गुजराती नववर्ष के रूप में मनाते हैं बेस्टू नववर्ष को। और मनाया कब जाता है? तो याद रखिएगा 26 अक्टूबर को। मनाया कब जाता है? तो साथ ही याद रखेंगे 26 अक्टूबर को मनाया जाता है। आगे चलूंगा मैं नेक्स्ट, यहां पर ये कुछ त्योहार हैं, जैसे कि त्योहार है यहां पर जैसे कि दिवाली। दिवाली सभी जगह मनाई जाती है, पूरे भारत में मनाई जाती है। उत्तर प्रदेश, पंजाब और हरियाणा में काफी फेमस है दिवाली। वैसे सभी जगह पर नॉर्मली सभी जगह पर कुछ काफी धूमधाम से मनाई जाती है दिवाली। होली, होली भैया पूरे भारत में फेमस है, लेकिन सबसे ज्यादा भैया फेमस है कहाँ पर है? हमारे राजस्थान में फेमस है। ठीक है, देवर भाभी की होली, मीठी होली, सभी लठमार होली, ये सारी होलियां फेमस है। ठीक है, खासकर उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान और पश्चिम बंगाल में होली का त्योहार काफी फेमस है। नवरात्रि, दुर्गा पूजा पश्चिम बंगाल में काफी फेमस है दुर्गा पूजा। इसके अलावा गुजरात, असम और उड़ीसा में भी करी जाती है। गणेश चतुर्थी भैया सबसे फेमस, सबसे पॉपुलर महाराष्ट्र में है। इसके अलावा कर्नाटक, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में भी है।
ईद उल फितर, ईद उल फितर पूरे भारत में मनाया जाता है मेनली, है ना, और मुस्लिमों का ये त्योहार है। रक्षाबंधन भैया सभी जगह मनाते हैं, पूरे भारत में, में मनाया जाता है रक्षाबंधन। जन्माष्टमी भी हम पूरे भारत में ही मनाते हैं। दुर्गा पूजा पश्चिम बंगाल, पोंगल, पोंगल तमिलनाडु का सबसे फेवरेट त्योहार है। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना भी याद रखना। ओणम, ओणम हो जाए केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक में मनाते हैं। बैसाखी पंजाब का काफी फेमस है, इसके साथ हरियाणा में भी मनाते हैं और हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में मनाते हैं। लोहड़ी पंजाब का काफी फेमस है। आगे चलूंगा, मकर संक्रांति सभी जगह मनाई जाती है पूरे भारत में। क्रिसमस भी पूरे भारत में मनाया जाता है। ईद उल अदा, ईद उल अदा खासकर जम्मू कश्मीर, यूपी, पश्चिम बंगाल और मुस्लिम, जहां पर मुस्लिम समुदाय ज्यादा है उस क्षेत्र में मनाया जाता है। महाशिवरात्रि भैया कल की है। अरे महाशिवरात्रि तो कल की है, आपको एडवांस में महाशिवरात्रि की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान भोले शंकर आप सभी की लाइफ में 2024 में नौकरी दे, ये मेरी भगवान से यही उम्मीद है। अगर तुम सही मेहनत कर रहे हो, तो ईमानदारी से मेहनत कर रहे हैं, तो भगवान शंकर आपको आपकी जो मेहनत है उस मेहनत का फल जरूर मिलेगा। बोल शंकर भगवान की जय। आगे चलिएगा, बिहू, बिहू तो भैया असम का फेमस है। विशु केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु का फेमस है। पुंथुल या फिर तमिल नववर्ष तमिलनाडु और पुदुचेरी का फेमस है। आगे चलें, करवा चौथ, भाई साहब करवा चौथ और आ गया भाई, कंवारों के दिल पे ट्रेन चल गई, कंवारों के दिल पे ट्रेन चल गई। ये तो शादी होगा जब भी आएगी, तब तक तो छोड़ो इसको। दशहरा पूरे भारत में मनाया जाता है। लोहड़ी पंजाब में, महावीर जयंती पूरे भारत में ही मनाई जाती है। ईद उल मिलाद, तो ये सभी जो त्योहार है मैंने आप लोगों को बता दिए हैं, जो हम लोग मोस्टली मेनली हम लोग जो है मनाते हैं। आगे चलूंगा मैं नेक्स्ट यहां पर कि निम्नलिखित में से किस बंदरगाह को डायमंड हार्बर के नाम से जाना जाता है। तो साथ ही डायमंड हार्बर के नाम से किसे जाना जाता है, एक बार जरूर जरूर से बताइएगा।
बिल्कुल चलें, क्या इसका आंसर नहीं आया अभी तक? अंशिका जी बता रही हैं ए, तो भैया अंशिका जी आपका हमने सही मान लिया ए, ठीक है, आपका हमने सही मान लिया A. Diamond harbour, diamond harbour Haldia बंदरगाह को कहा जाता है, कहां पर है? पश्चिम बंगाल के अंदर। कहां पर है? पश्चिम बंगाल में ये मौजूद है। कांडला बंदरगाह, अरे कांडला बंदरगाह कहां पर है? गुजरात के अंदर। इसके अलावा मझगांव बंदरगाह, मझगांव बंदरगाह कहां पर है? महाराष्ट्र में है। मुरगांव बंदरगाह ये हो जाएगा आप लोगों के गोवा के अंदर। कहां पर होगा साथी? गोवा में हो जाएगा। आगे चलूंगा मैं नेक्स्ट, यहां पर किसके बारे में बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा तरलीकृत पेट्रोलियम गैस का प्रमुख घटक है? तो भैया प्रमुख घटक कौन सा होगा? तो मीथेन, इथेन, प्रोपेन या फिर ब्यूटेन। बताइएगा सभी साथी क्या होगा? बिल्कुल, तो भैया हो जाएगा यहां पर ब्यूटेन, ब्यूटेन होगा इसका प्रमुख घटक। निम्नलिखित में से सही युग्म का चयन कीजिए। तो भैया सही युग्म का आपको चयन करना है। तृतीय पंचवर्षीय योजना, ये तीव्र औद्योगिकरण एवं बुनियादी उद्योग, ये भैया गलत है। चतुर्थ पंचवर्षीय योजना परिवार नियोजन कार्यक्रम, ये भैया बिल्कुल आप लोगों का सही हो जाएगा। अब मैं यहां पर नेक्स्ट बात करूं, जैसे कि तीसरी तो किस पर आधारित थी? कृषि पर केंद्रित थी। पहली हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी, दूसरी आप लोगों के महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। आगे चलूंगा, दक्षिण भारत में, दक्षिण भारत के मंदिर वास्तुकला के संदर्भ में गोपुरम शब्द का क्या अर्थ है? तो भैया गोपुरम शब्द का अर्थ क्या है दक्षिण भारत के मंदिरों में? तो मंदिर की सामने की दीवार में प्रवेश द्वार, मंदिर के सामने की दीवार में प्रवेश द्वार से मतलब है इनका, किसका? गोपुरम का, गोपुरम का मतलब है। आगे चलेंगे, अम्ल और क्षार के बीच की अभिक्रिया को किसके रूप में जाना जाता है? तो साथी बहुत ही आसान प्रश्न है, अम्ल और क्षार की क्रिया होगी तो क्या होगा? उदासीन अभिक्रिया। क्या हो जाएगी? उदासीन अभिक्रिया हो जाएगी। अम्ल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, लाल को नीला कर देता है। भैया समझ नहीं आती, एक बार बताओ। देखो कैसे याद रखना है। अरे मेरे फेवरेट एक्टर का नाम क्या है? अनिल कपूर। भैया मेरे फेवरेट एक्टर कौन है? अनिल कपूर है। भैया चाय ज्यादा पीते हैं इसलिए छालनी खुद के साथ रखते हैं, चाय ज्यादा पीते हैं तो छालनी खुद के साथ साथ ही रखते हैं। यहां क्या बन गया भैया? ऐसे बन गया आपके अमल। अमल जो है, अमल जो है नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। अमल नीले लिटमस पत्र को क्या कर देता है? लाल कर देता है। जबकि छा से ये क्या हो जाएगा? क्षार। जबकि क्षार जो है लाल लिटमस पत्र को क्या कर देगा? नीला कर देगा। ठीक है, क्षार जो है लाल लिटमस पत्र को नीला कर देगा। तो साथी ये जरूर से आप लोग याद रखेंगे। आगे चलूंगा, आगे ये जो क्रिस्टलीकरण, क्रिस्टलीकरण की मैं बात करूं तो भैया क्रिस्टलीकरण का मतलब क्या होता है? यहां पर यह तरल को ठोस क्रिस्टल में बदलने की एक प्रक्रिया है क्रिस्टलीकरण। और धरोपातन आप लोगों ने काफी बार नाम सुना होगा, वो क्या चीज है? तो ठोस बिना कोई तरल अवस्था में बनाए सीधे ही गैस में बदल जाए तो वो क्या होगी आपके उदरपातन कहते हैं। हाँ धन्यवाद मीनू जी। अजय भाई बोल रहे हैं बोल शंकर भगवान की जय। ठीक है हंसिका जी, सभी को हैप्पी मकर ओ सॉरी महाशिवरात्रि, है ना। वो देखो जैसे कि मेरे पास मान लीजिए बर्फ है और बर्फ डायरेक्ट पानी में न बदलकर गैस में बदल जाए तो मैं क्या कहूंगा भैया उदरपातन हो गया। वाष्पीकरण की बात करूं तो किसी तरल पदार्थ के गैस चरण में परिवर्तित होने पर उसकी सतह पर होता है। सीधी सी बात है, वाष्पीकरण तो होता ही है। पानी, पानी किस में चेंज होगा? गैस में बदलेगा। संघनन, संघनन का मतलब क्या होता है? गैस का द्रव में रूपांतरण। कोई गैस है, मैंने दबाव लगाया, प्रेशर लगाया तो वो किसमें कन्वर्ट हो गई? पानी में। निस्तारण का मतलब होता है अघुलनशील तरल, तरल पदार्थ या तरल और निलंबन जैसे ठोस मिश्रण के मिश्रण को अलग करने की एक प्रक्रिया होती है। आगे चलेंगे, लाला लाजपत राय के संगठन के सक्रिय सदस्य थे। आने दीजिए कमेंट बॉक्स में आंसर बिल्कुल जबरदस्त तरीके से। लाला लाजपत राय के संगठन के सदस्य थे तो साथ ही याद रखेंगे आर्य समाज के। आर्य समाज के क्या थे ये? आर्य समाज के एक सक्रिय सदस्य थे। बात करूं मैं आर्य समाज की स्थापना कौन करते हैं तो भैया याद रखेंगे दयानंद सरस्वती। आर्य समाज की स्थापना कौन करते हैं? दयानंद सरस्वती करते हैं। कब करते हैं? 1870 के अंदर। कब करते हैं? 1870 में करते हैं। ब्रह्म समाज की मैं बात करूं भैया, यहां पर ब्रह्म समाज की मैं बात करूं तो ब्रह्म समाज की स्थापना होती है 1828 के अंदर। ब्रह्म सभा, ब्रह्म सभा की स्थापना होती है अट्ठाईस सौ, अठारह सौ अट्ठाईस के अंदर। और जो ब्रह्म सभा है यह ब्रह्म समाज का ही क्या है, एक पुराना सं, जो है संस्करण है। किसका? ब्रह्म समाज का, ब्रह्म समाज का पुराना संस्करण, याद रखेंगे। ब्रह्म समाज का क्या है? पुराना संस्करण है। प्रार्थना समाज की बात करूं तो भैया 1867 में होती है। कर्ता कौन है? राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय करते हैं इसकी स्थापना। ठीक है भैया, चले आगे। चलिए दोस्त नेक्स्ट बात करूं मैं, भारत में एक सहकारी बैंक राज्य खालिस्तान अधिनियम के तहत पंजीकृत है। तो भैया किसके तहत पंजीकृत है? सहकारी समिति अधिनियम के तहत। सहकारी समिति अधिनियम के तहत पंजीकृत है सहकारी बैंक।
हार्पर कॉलिंस इंडिया ने, हार्पर कॉलिंस इंडिया ने Kashmir book of the partition trilogy पुस्तक प्रस्तुत की है। इस पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो भैया इस पुस्तक के लेखक कौन है? मनरीत सोडी सोमेश्वर। मनरीत सोडी सोमेश्वर हैं इस पुस्तक के लेखक, जरूर से याद रखेंगे। भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में अरेबिका कॉफी उगाई जाती है? बताओ अरेबिका कॉफी कहां पर उगाई जाती है? सभी साथी बताइएगा। असम, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल या फिर कर्नाटक। तो भैया अरेबिका जो कॉफी है, पहली बात तो कहां पर उगाई जाती है? कर्नाटक के अंदर। कहां पर? कर्नाटक में उगाई जाती है। असम में क्या उगाई जाती है? तो असम में चाय, चाय के साथ साथ चावल, चावल की खेती करी जाती है, जूट की खेती करी जाती है और एक लिखना गन्ना, गन्ना की भी खेती यहाँ पर करी जाती है। आगे मैं बात करूं उत्तराखंड के बारे में, तो भैया यहाँ पर जो है चावल की खेती करी जाती है, इसके अलावा गेहूं की खेती करी जाती है, इसके अलावा मक्का की खेती करी जाती है, बाजरा की खेती करी जाती है और दालों की खेती भी करी जाती है, यानी कि दालें, दालों की खेती भी यहाँ पर करी जाती है। पश्चिम बंगाल की बात करूं तो भैया यहाँ पर चावल की खेती होती है, इसके अलावा जूट की खेती होती है, इसके अलावा चाय भी उगाई जाती है, गन्ना की खेती होती है और एक लास्ट लिखना आलू की खेती भी यहाँ पर होती है। तो सभी साथी यहाँ पर जरूर से याद रखेंगे। ठीक है भैया, चले आगे। चलिए, ब्लैक बग नेशनल उद्यान किस राज्य में मौजूद है? तो भैया ब्लैक बग ये कहां पर है? तो साथी आज के बाद याद रखना, ब्लैक बग कहां पर होगा? ब्लैक बग होगा गुजरात के अंदर। कहां पर हो जाएगा? गुजरात में है ब्लैक बग। हरियाणा में क्या है? तो हरियाणा में है सुल्तानपुर। हरियाणा में क्या है? सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान। आगे सिक्किम की बात करूं तो भैया सिक्किम, सिक्किम का हो जाएगा कौन सा? कंचनजंगा। सिक्किम का कौन सा होगा? कंचनजंगा होगा। इसके अलावा मध्य प्रदेश का हो जाएगा कान्हा, कान्हा, पन्ना, पेंच और एक लास्ट लिखना है बांधवगढ़। कान्हा, पन्ना, पेंच और बांधवगढ़, ये सारे कहाँ के होंगे? मध्य प्रदेश के होंगे। सर सब क्लास का टाइम चेंज कर दिए क्या? नहीं, कहाँ पर हो गया? मेरी क्लास का टाइम बस आज आज ही ये रहेगा, कल से आपकी वही शाम रात को आएगी आठ बजे, है ना। आगे चलिएगा नेक्स्ट, ब्रह्मपुत्र जब भारत के अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तब इसे क्या कहा जाता है? टॉप मोस्ट पर्सन और very very important person. Brahmaputra जब, जब ब्रह्मपुत्र नदी जब अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तब इसे क्या कहते हैं? जमुना, दिहांग, लोहिंग या फिर सो। तो बताइएगा इसका सही आंसर क्या होगा। तो साथ ही याद रखेंगे, जब ब्रह्मपुत्र अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तब इसे क्या कहा जाता है? दिहांग कहा जाता है। जमुना कहां पर कहते हैं? अरे जमुना कहा जाता है बांग्लादेश के अंदर। जमुना कहां पर कहा जाता है? जमुना कहा जाता है बांग्लादेश के अंदर कहा जाता है जमुना। ठीक है, आगे चलिएगा, यहां पर नेक्स्ट मैं बात करूं किसके बारे में भैया, ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में। तो दोस्तों ब्रह्मपुत्र जो नदी है इसकी सहायक नदियां अगर आप लोगों से पूछ ली जाए, गलती से पूछ ली जाए तो याद रख लेना पहली नदी तीस्ता नदी, तीस्ता नदी हो जाएगी। एक होगी यहां पर लोहित नदी होगी, एक हो जाएगी यहां पर दिहांग नदी, और एक लास्ट याद रखना सुबान, सुबानसिरी नदी, सुबानसिरी नदी। ये इसकी जो सबसे बड़ी उपनदी, ब्रह्मपुत्र नदी की सबसे बड़ी उपनदी कौन सी होगी, तो याद रख लेना सुबनसिरी नदी, ठीक है, सुबनसिरी नदी क्या हो जाएगी, इसकी सबसे बड़ी उपनदी हो जाएगी, ठीक है। आगे चलिएगा नेक्स्ट, बैटरी में किस प्रकार का ऊर्जा रूपांतरण होता है? बैटरी में किस प्रकार का ऊर्जा रूपांतरण होता है? रासायनिक ऊर्जा का प्रकाश में नहीं, यहां पर होगा रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन होता है। आगे चलूंगा, मुगल साम्राज्य का अंतिम बादशाह कौन था जिसने जिसे अंग्रेजों ने रंगून भेज दिया था? गाना सुना होगा, मेरे पिया गए रंगून और वहां से किया है टेलीफोन, तुम्हारी याद सताती है। तो कौन सा था भैया? ये था बहादुर शाह जफर, बहादुर शाह सेकंड था, मुगल बादशाह था, अंतिम शासक था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान जो, जो वहां के जो शासक थे, अंग्रेज शासक थे, इन्होंने भेज दिया था इसे कहां पर? रंगून भेज दिया था। बेचारा याद करता अपनी पत्नी को, अपनी रानियों को, और वहां से फोन करता, मेरे पिया गए रंगून, वहां से किया है टेलीफोन कि तुम्हारी याद सताती है। तो याद रखेंगे रंगून किसे भेजा? बहादुर शाह जफर को। अंतिम मुगल शासक था। मुगल मुगलों का पहला शासक कौन था? बाबर था। बाबर का बेटा हुमायूं, हुमायूं का बेटा अकबर, अकबर का बेटा जहांगीर, जहांगीर का बेटा शाहजहां, शाहजहां का बेटा औरंगजेब, ठीक है। और लास्ट चलते चलते कौन आया? बहादुर शाह जफर। आगे चलेगा, सिंधु दर्शन उत्सव किस राज्य के, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में मनाया जाता है? तो साथ ही याद रखेंगे जो सिंधु दर्शन है, सिंधु दर्शन कहां पर मनाया जाता है? लद्दाख के अंदर। सिंधु दर्शन कहां पर मनाओगे? लद्दाख में मनाओगे। लद्दाख का लोसर भी काफी फेमस है, लद्दाख का लोसर भी काफी फेमस है। आकाश का नीला रंग किसके कारण होता है? अगर इसका नहीं बताया तो भैया खेल खराब। इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा के याद रखना। अगर आकाश का नीला रंग किसके कारण होता है? हम लोगों ने खूब पढ़ा था दसवीं क्लास में, प्रकीर्णन की वजह से। किसकी वजह से? प्रकीर्णन की वजह से होता है आकाश का नीला रंग। सर्वोच्च न्यायालय खालिस्तान प्रकार की याचिका या फिर रिट जारी कर सकता है। तो साथ ही याद रखेंगे यहां पर कितनी प्रकार की रिट जारी करी जा सकती है सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा? पांच प्रकार की रिट जारी की जा सकती है। और वो पांचों रिट कौन कौन सी है? बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण लेख, अधिकार प्रच्छा, ठीक है, ये जो पांचों रिट है ये सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा जारी की जा सकती है। जयदेव, प्रश्न संख्या 31 देखिएगा कि जयदेव निम्नलिखित में से किस शासक के महान दरबारी कवि थे? तो भैया जयदेव किसके थे? मिहिर भोज, लक्ष्मण सेन, गोविंद तृतीय या फिर धर्मपाल? आने दो कमेंट बॉक्स में आंसर। बिल्कुल सुनील भाई कह रहे हैं बहादुर शाह, उनतीस का डी, इकतीस में पहुंच गए लाडले, अब इकतीस में पहुंच गए हैं। आने दीजिए कमेंट बॉक्स में आंसर जबरदस्त तरीके से क्या होगा। तो देखो जयदेव जो है किस शासक के महान दरबारी कवि माने जाते हैं? तो याद रखेंगे लक्ष्मण सेन के। किसके? लक्ष्मण सेन के। और लक्ष्मण सेन जो है सेन राजवंश का था। ये किसका? सेन राजवंश का एक शासक था। और ये ग्यारह सौ उन्यासी से लेकर और बारह सौ छह ईस्वी तक इसने शासन किया। आगे मैं चर्चा करूं किसकी? मिहिर भोज की। तो भैया मिहिर भोज का शासनकाल चलता है अठारह सौ छत्तीस से, सॉरी आठ सौ छत्तीस, अठारह सौ नहीं, यहाँ पर आठ सौ छत्तीस, आठ सौ छत्तीस से लेकर और आठ सौ पिचासी ईस्वी तक चलता है इसका शासनकाल। और मिहिर भोज जो है गुर्जर प्रतिहार वंश के, ये किससे संबंधित थे? गुर्जर प्रतिहार वंश से ये संबंधित थे, गुर्जर प्रतिहार वंश से संबंधित माने जाते हैं। गोविंद तृतीय, गोविंद तृतीय की बात करूं तो साथ ही सात सौ चौरानवे से लेकर और आठ सौ चौदह, आठ सौ चौदह ईस्वी तक इनका शासनकाल चलता है। और यह जो है राष्ट्रकूट वंश के शासक माने जाते हैं, राष्ट्रकूट वंश के शासक ये माने जाते हैं। धर्मपाल की मैं बात करूं तो भैया ये सात सौ सत्तर से और आठ सौ दस ईस्वी तक इनका शासन चलता है। और धर्मपाल जो है, धर्मपाल जो है पाल वंश के दूसरे संस्थापक, पाल वंश के दूसरे, पाल वंश के दूसरे क्या थे ये? संस्थापक थे। तो भैया पहले कौन थे? तो पहले याद रखना पहला संस्थापक किसे माना जाता है? भैया पहला संस्थापक माना जाता है गोपाल को। पहला संस्थापक गोपाल को माना जाता है। और गोपाल के पुत्र कौन थे? धर्मपाल। ठीक है, आगे चलिएगा। डल झील पर देश का पहला तैरता हुआ एटीएम निम्नलिखित में से किस बैंक द्वारा स्थापित किया गया है? तो साथ ही याद रखेंगे, पहली बात तो देश का पहला हुआ, पहला तैरता हुआ, तैरता हुआ, तैरता हुआ एटीएम है कहां पर? डल झील में। और डल झील कहां पर है? तो भैया डल झील है श्रीनगर के अंदर। डल झील कहां पर है? श्रीनगर में है डल झील। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि एसबीआई, एसबीआई का क्या है ये? एसबीआई का क्या है ये? एटीएम है। कोई पैसे निकालने जाता हुआ क्या? अरे पैसे निकालने जाओगे कहीं डूब गए तो भैया पैसे गीले हो जाएंगे, लेकिन तैरता हुआ है ये, है ना, काफी फेमस है। चींटियों द्वारा उत्पादित अम्ल को क्या कहा जाता है? तो साथ ही बताइएगा, चींटियों द्वारा उत्पादित अम्ल को क्या कहा जाता है? फॉर्मिक अम्ल कहते हैं क्या, फोलिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल या फिर एसिटिक अम्ल? बताइएगा सभी साथी। बिल्कुल I am also पाल, ठीक है साथी।
तो देखो चींटियों द्वारा उत्पादित अम्ल को कहा जाता है फॉर्मिक अम्ल, या फिर आप लोग इसे मेथेनोइक अम्ल भी कह सकते हो, आप लोग इसे मेथेनोइक अम्ल भी कह सकते हो, ठीक है, मेथेनोइक अम्ल भी आप लोग इसे कह सकते हैं साथी। आगे चलिएगा, मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो भैया मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या होती है 46, 46 होती है मानव में गुणसूत्रों की संख्या। अमजद अली खान निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र के वादन के लिए प्रख्यात हैं? तो भैया अमजद अली खान मैंने बताया था आप लोगों को सरोद, सरोद के लिए काफी फेमस है अमजद अली खान, और इन्हें जो है पद्म विभूषण भी मिल चुका है, इन्हें जो है पद्म विभूषण से भी इन्हें नवाजा जा चुका है सन 2001 के अंदर। सन 2001 में इन्हें जो है पद्म विभूषण से भी नवाजा जा चुका है। आगे चलें क्या? बिल्कुल सभी साथी बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, अजय, अंशिका, मीनू। चलिए आगे चलिएगा, तबला, तबला कौन बजाते हैं? तबला बजाते हैं जाकिर हुसैन, सबसे फेमस है। पंडित अनिंदो चटर्जी, पंडित अनोखे लाल मिश्रा, अमजद जान थिरकवा। वायलिन कौन बजाते हैं? एल सुब्रमण्यम काफी फेमस है, काफी बार पूछा जाता है। वीणा मुत्तुस्वामी दीक्षितार, ठीक है, याद रखिएगा पहला पहला नाम सबका। प्रमुख वनस्पतियों के साथ वन प्रकारों का मिलान करना है अपने को, वन प्रकारों का क्या करना है? मिलान करना है। तो देखो क्या होगा, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, तो पाए इसमें किस प्रकार के वन पाए जाते हैं भैया? इसमें पाए जाते हैं रोजरवुड वन, रोजरवुड या फिर महोगनी वन पाए जाते हैं। तो पहले का सी, पहले का सी ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, या तो ये होगा या फिर ये होगा। नम पर्णपाती वन, यहाँ पर क्या पाए जाते हैं? सागौन, साल, सागौन और साल पाए जाते हैं। दो में बी, तो यहाँ पर ये भी गलत हो गया, ये क्या हो गया? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। इस प्रकार के सवालों को ऐसे ही करने की कोशिश किया करो। आगे चलेंगे, अनुच्छेद तिरपन किससे संबंधित है बताइए। अनुच्छेद तिरपन किससे संबंधित है? अनुच्छेद तिरपन भैया संघ की कार्यकारी शक्ति पहले नंबर का ही यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। भैया क्लास का टाइम चेंज कर दिया, हाँ बिल्कुल, दो दो दिन के लिए क्लास का टाइम चेंज हुआ है। कल से आपका फिर से वही आठ साढ़े आठ बजे आपकी क्लास हो जाएगी, साढ़े आठ बजे। पंद्रहवें तीर्थंकर धर्मनाथ ने धर्मनाथ से संबंधित प्रसिद्ध हुती सिंह जैन मंदिर किस स्थान किस स्थान पर स्थित किस स्थान पर ये स्थित है? तो भैया बताइएगा, पंद्रहवें तीर्थंकर धर्मनाथ से संबंधित जो प्रसिद्ध हुती सिंह जैन मंदिर है ये हो ये कहाँ पर है? अहमदाबाद के अंदर। कहाँ पर होगा? अहमदाबाद में ये मौजूद है। गुजरात के कुछ प्रमुख मंदिर हैं जैसे कि अक्षरधाम मंदिर कहाँ पर? गांधीनगर में है, अंबाजा मंदिर, द्वारकाधीश मंदिर, ठीक है, सोमनाथ मंदिर, जलारंबा मंदिर, बहुचर माता मंदिर, बाला हनुमान मंदिर।
नागेश्वर मंदिर, होती सिंह जैन मंदिर, नवलखा मंदिर, सूर्य मंदिर, बिलेश्वर शिव मंदिर, मल्लिकानाथ मंदिर और बृहदेश्वर जैन मंदिर। तो साथ ही ये जरूर से आप लोग याद रखेंगे। आगे चलिएगा, निम्नलिखित में से कौन ब्रह्मपुत्र नदी के दाएं किनारे की सहायक नदी है? तो भैया दाएं किनारे की सहायक नदी कौन सी होगी? तो पहला ही सही होगा सुबानसिरी। अभी बताया था मैंने आप लोगों को कौन सी होगी, सुबानसिरी। और प्रमुख क्या है? ये उपनदी है। प्रमुख क्या है भैया? उपनदी है। आगे चलेंगे कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग दुनिया के पहले एंटीबायोटिक को तैयार करने के लिए किया गया था? तो किसका किया गया था? शैवाल का नहीं किया गया था, कवक का किया गया था। किसका? कवक का किया गया था। तो जिस, जिस जो, जो भी सोच रहे हैं ऑप्शन बी सारे के सारे सही हो। आगे चलिएगा, खालिस्तान का उपयोग बॉक्सिंग में किया जाता है, बताओ किसका प्रयोग किया जाता है बॉक्सिंग के अंदर? तो भैया बॉक्सिंग में किया जाता है किसका? भैया बॉक्सिंग में किसका प्रयोग किया जाता है? अपर कट का। अपर कट का प्रयोग किया जाता है बॉक्सिंग के अंदर ऐसे, ठीक है। हाँ, बंडर चकर, बंडर चकर की मैं बात करूं तो ये जो है पोलो से संबंधित है, बंडर चकर। मैलेट, मैलेट भी पोलो से संबंधित खेल है। और ड्यूस, ड्यूस जो है टेनिस संबंधित शब्द है, ड्यूस जो है टेनिस संबंधी शब्द है। आगे चलूंगा, संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन का मुख्यालय कहां पर मौजूद है? लगाना फिर से स्टार भैया इस पर, ये कहां पर होगा? मैड्रिड स्पेन के अंदर। कहां पर है? मैड्रिड स्पेन में ये मौजूद है, मैड्रिड स्पेन में साथी ये मौजूद है। आगे चलिएगा कि निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने जंगली हाथियों की सुरक्षा के लिए एक एंटी इलेक्ट्रिकल किलिंग सेल स्थापित करने की योजना बनाई है? तो अभी हाल ही में पश्चिम बंगाल ने ऐसी योजना बनाई है। आगे चलेंगे कि निम्नलिखित में से किस मंदिर परिसर में भग, भारत किस मंदिर परिसर में भारत में नं, भारत में नंदी की सबसे ऊंची मूर्ति मानी जाती है? तो भैया नंदी, जो नंदी भगवान है, नंदी जी की सबसे ऊंची मूर्ति कहां पर मानी जाती है? तो याद रखेंगे बृहदेश्वर मंदिर के अंदर, बृहदेश्वर मंदिर में मानी जाती है। लिंगराज मंदिर की बात करूं तो भैया ये कहां पर है? उड़ीसा में मौजूद है। इसके अलावा कंदरिया महादेव एमपी में है। लेपाक्षी मंदिर आप लोगों के कहां पर होगा? अनंतपुर जिले के अंदर, अनंतपुर जिले में ये मौजूद है, अनंतपुर में ये मौजूद है। आगे चलिएगा साथी, फेफड़ों का कौन, फेफड़ों को कौन सा रोग प्रभावित करता है बताइए? एलर्जी, तपेदिक, धनुस्तंभ या फिर कैंसर? बताओ। फेफड़ों को सबसे ज्यादा हानि किस रोग से होती है? तो भैया अगर तपेदिक यानी कि टीबी, अरे टीबी हो गई तो फेफड़े खराब है, सीधी सी बात है, है ना। आगे चलिएगा, भूदान ग्रामदान आंदोलन निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू किया गया? तो भैया ये शुरू किया गया विनोबा भावे के द्वारा। कब किया गया? उन्नीस सौ इक्यावन के अंदर। कब किया गया? उन्नीस सौ इक्यावन में। कहां पर किया गया? पोचमपल्ली गांव के अंदर। कहां पर? पोचमपल्ली गांव में यह शुरू किया जाता है। आगे चलूंगा नेक्स्ट, यहाँ पर खालिस्तान संवैधानिक संशोधन अधिनियम दो हज़ार तीन के तहत अनुसूचित जनजातियों के लिए एक अलग राष्ट्रीय आयोग की स्थापना स्थापना लागू करी गई। तो भैया नवासीवां संविधान संशोधन, कौन सा? नवासीवां संविधान संशोधन के तहत अनुसूचित जनजातियों के लिए एक अलग राष्ट्रीय आयोग की यहाँ पर स्थापना लागू करी गई। यहाँ पर बात करूं मैं नवासीवां संविधान संशोधन के बारे में, इस अधिनियम ने अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए मौजूदा राष्ट्रीय आयोग को विभाजित करके एक अलग राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना का प्रावधान किया था। आयोग में एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और तीन अन्य सदस्य होते थे। सभी सदस्यों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा करी जाती थी। राष्ट्रीय राष्ट्रीय अनुसूचित आयोग की मैं बात करूं तो यह एक संवैधानिक निकाय था। दो हज़ार चार में संविधान के नवासीवें नवासी में संविधान संशोधन के तहत इसे लागू किया जाता है और राष्ट्रीय आयोग के प्रावधान संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस ए में ए के यह अंतर्गत आता है। किसमें? अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस ए में यह आता है। आगे बात करूं छियासीवां संविधान संशोधन क्या है, इसमें एक नया अनुच्छेद इक्कीस ए जोड़ा जो छह से और चौदह वर्ष के बच्चों की आयु के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार बनता है। सत्यासीवां संविधान बशर्ते लोकसभा सीटों का आवंटन दो हज़ार एक की जनगणना के आधार पर किया जाएगा, न कि उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के आधार पर। अट्ठासीवां संविधान संशोधन यह कहता है कि इसमें अनुच्छेद दो सौ अड़सठ ए जोड़ा गया जो भारत संघ को सेवा कर लगाने का अधिकार देता है। तो, तो सभी साथी जरूर से इन्हें याद रखेंगे। आगे चलेगा, रहनुमाई मजदायसन सभा का धार्मिक सुधार संघ की स्थापना कब होती है? तो भैया यह स्थापना होती है अठारह सौ इक्यावन के अंदर। कब? अठारह सौ इक्यावन में यह स्थापना होती है। उनचासवां देखो कि किस सुल्तान ने अपने सिक्कों पर स्वयं को सिकंदर द्वितीय सिकंदर द्वितीय के रूप में चित्रित किया? तो भैया ये करता है कौन? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी खिलजी वंश खिलजी वंश से संबंधित है और अपने ही चाचा या फिर अपने ही ससुर बोल सकते हो आप लोग, जलालुद्दीन खिलजी, इनकी हत्या करके यह शासक बनता है और कहीं ना कहीं यह जो है भारत का दूसरा सिकंदर बनते बनते रह गया, लेकिन इसने इसने जो है खुद को ही एक उपाधि दे दी कि मैं तो भारत का सिकंदर हूँ। इसके लाइफ में भी आ जाती है लड़की और जहां जहां लड़की आ गई भैया वहां या तो तुम्हारा उद्धार हो जाएगा, उद्धार नहीं हुआ तो भाई साहब पतन होना तो निश्चित है। इसका क्या हुआ? उद्धार तो हुआ नहीं, इसका पतन हो गया। पद्मिनी आ गई लाइफ में, और जैसे पद्मिनी आ गई इसके तो भाई साहब हक्के बक्के भौचक्के रह गए, है ना। और ये जो है उसी के ख्यालों में पड़ गया और सब कुछ छोड़ दिया। आगे चलेंगे, 1303 में इसने चित्तौड़गढ़ का, चित्तौड़गढ़ में जो है युद्ध भी किया, ठीक है। आ, आगे चलिएगा, लास्ट प्रश्न आज की क्लास का कि निम्नलिखित में से कौन से राज्य में कुचिपुड़ी नृत्य की शुरुआत होती है? तो साथ ही कुचिपुड़ी कहाँ खाई मैंने? अरे कच्ची पूड़ी कहाँ खाई? आंध्र प्रदेश में। कच्ची पूड़ी कहाँ खाई? आंध्र प्रदेश में खाई कच्ची पूड़ी। आगे चलूंगा, भरतनाट्यम तमिलनाडु का फेमस है, कथक उत्तर प्रदेश का, कथकली केरल का, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का, ओडिसी का ओडिसी नृत्य उड़ीसा में किया जाता है, सत्रिया असम में, मणिपुरी मणिपुर में, मोहिनीअट्टम केरल में। आगे चलिए, खत्म, ठीक है। चलिए खेल खत्म हो चुका है और टोटल 50 प्रश्नों में से आप लोगों ने कितना सही किया एक बार कमेंट बॉक्स में सभी साथी जरूर से बताइएगा। कंटेंट कैसा है, लेवल कैसा है, एक बार ज़रूर से बता दीजिएगा भैया। 50 प्रश्नों का आप लोगों को जो संग्रह है वो कैसा मिला, ठीक है। चलिए और, और सभी दोस्तों को अगेन एक बार महाशिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकालीन शुभकामनाएं। बोल शंकर भगवान की जय, ठीक है। चलिए क्लास की समाप्ति करते हैं साथी, बाकी मुलाकात करते हैं आप लोगों से कल की क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।